बहुत स्वागत आप सभी का आज के इस सेशन में। Welcome to today's session. बच्चों, आज का लेक्चर हमारा आखिरी लेक्चर है इस चैप्टर का। ये चैप्टर यानी कि Reproduction in Organisms अपने आप में एक इंट्रोडक्टरी चैप्टर है। इंट्रोडक्टरी चैप्टर का मतलब होता है इसी चैप्टर से आपको Reproduction प्रोसेस के बारे में एक जनरल बिल्डअप मिलता है, यानी कि आपको समझ में आता है कि किस तरह से एसेक्सुअल Reproduction होता है, किस तरह से sexual reproduction होता है और sexual reproduction में भी कौन-कौन से फेजेस होते हैं। एसेक्सुअल तो जरा सिंपल है, यानी कि ऑर्गेनिजम्स जो बनते हैं उनको हम क्लोन्स कह सकते हैं, लेकिन sexual reproduction में ऐसा नहीं है। Sexual reproduction में वेरिएशंस होते हैं और every individual which is being formed due to the outcome of sexual reproduction is different somewhat than the parents. और इस डिफरेंस की वजह से बच्चों सर्वाइवल की जो स्ट्रैटेजी है वो डेवलप होती है। यानी कि आप एक सिंपल सी बात समझें, मान लीजिए एक लाख ऑर्गेनिजम्स हैं, एक जैसे एक लाख ऑर्गेनिज्म, एनवायरनमेंट में चेंज हुआ और सब एक जैसे हैं, तो सब के सब खत्म होने के चांसेस उनके रहते हैं। लेकिन अगर थोड़ा-थोड़ा भिन्नता है किसी में, क्योंकि नेचर भी एकदम से ड्रास्टिक चेंज तो बहुत यदा कदा होता है, जब डायनासोर खत्म हुए थे, है ना, इतना ज्यादा चेंज एक साथ में नहीं होता, धीमे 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 चेंजेस होते रहते हैं। तो वो जो स्लो चेंजेस हैं उनके साथ जो स्लो वेरिएशंस एक्यूमुलेट कर रहे हैं ये बिल्कुल सफिशिएंट है। इसके बारे में डिटेल में हम इवोल्यूशन चैप्टर में पढ़ते हैं। तो स्वागत है बच्चों आप सभी का जो इस वक्त सेशन में आए हुए हैं। कौन-कौन आ चुका है भाई? अशरफ पटेल ने ज्वाइन कर लिया, प्रवीण मिश्रा, अंशराज, मिलिंद ने ज्वाइन कर लिया, चंचल चौहान, बलजीत ने भी ज्वाइन कर लिया है, उन्नत राकेश आ चुके हैं। स्वागत है बच्चों आप सभी का जो इस वक्त सेशन में आए हुए हैं। चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं। कुछ बच्चे भी निखिल सर के सेशन में होंगे, सेशन जैसे ही खत्म होगा तो वो इधर आ जाएँगे, है ना। केमिस्ट्री की भी क्लास चल रही है। शिवानी आ चुकी हैं, शिवानी हेलो बच्चे। तो आज के इस लेक्चर में काफी सारी चीजें हम इंपॉर्टेंट डिस्कस करने जा रहे हैं जो इस चैप्टर में रिमेनिंग है। अब जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया हुआ है, Unlock NEET चैनल पर हर चैप्टर के बाद उसके डीपीपीज भी होंगे। तो आज के चैप्टर का डीपीपी परसों सुबह आठ बज के पंद्रह मिनट पर मैंने सेशन रखा हुआ है, यानी कि सैटरडे के दिन सुबह आठ बज के पंद्रह मिनट आप सबने आना है, सारे दोस्तों के साथ आना है, मर्जी है आपकी। और सारे के सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर से जो आते हैं इन पर करेंगे चर्चा, ठीक है। So Milind, thank you for the chocolates. Mirzapur वाले भाई साहब स्वागत है। आ, बच्चों चलिए शुरू कर दिया जाए सेशन को। All right, so for all those student जिन्होंने आज पहली बार मेरा सेशन ज्वाइन किया है, my name is Pradeep Singh.
I am a biology educator, you all know biology का सेशन है, and I am driving the education revolution in our country through the online platform. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और सेशन के बारे में और करते हैं चर्चा। बच्चों अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के साथ जुड़ने के लिए ये डिफरेंट ड्यूरेशन के सब्सक्रिप्शन, आप अगर डिटेल लर्निंग के लिए जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। जो जितने ज्यादा ड्यूरेशन का सब्सक्रिप्शन है उतना अधिक कॉस्ट इफेक्टिव है। ठीक है, साथ ही साथ आप यूज कर कोड प्रदीप लाइव, इस कोड को यूज करते ही आप मेरी गाइडेंस में अपनी मंजिल के सफर को तय करने में होंगे कामयाब। तो स्वागत है। अच्छा बच्चों, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात, कल के सेशन का जो पीडीएफ था वो आज मैं डाल दूंगा। कल मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी, इसकी वजह से मैं अगला सेशन भी नहीं ले पाया। ठीक है, बट कोई बात नहीं, आज आपको मिल जाएगा पुराना पीडीएफ और कल का पीडीएफ उसके लिंक के नीचे भी होगा, आपको वीडियो के लिंक के नीचे दिख जाएगा, and I will also share in the Telegram group. ठीक है, इसके साथ ही बच्चों आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, आइकॉनिक पर प्राइस थोड़ी सी अधिक जरूर है लेकिन फीचर्स बहुत अधिक हैं और आइकॉनिक अब तक के सब्सक्रिप्शन मॉडल्स में सबसे बढ़िया है क्योंकि आपको एक पर्सनल कोच मिलता है, असाइन होता है, and your personal coach will be able to guide you in a better way. ठीक है, sexual reproduction के ऊपर आज का लेक्चर फिफ्थ स्टार्ट कर देते हैं। All right, so let's have a look at the differences between asexual and sexual. Sexual reproduction में काफी सारे कार्यक्रम होते हैं, उन सारे के सारे कार्यक्रम के बारे में हम समझेंगे। और बच्चों मंडे से आ, मतलब नेक्स्ट वीक से ह्यूमन Reproduction चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं। ठीक है, so this is the fertilization of the egg and the sperm, जिसको हम सिनगैमी प्रोसेस कहते हैं। और उसके बाद प्रोसेस शुरू होता है, गैमीट बन गए, गैमीट फ्यूज हो गए, तो अब क्या होगा, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन। तो एम्ब्रियोजेनेसिस होता है after fertilization, after a zygote has been formed. ठीक है ना, ये तो आप जानते हैं, इसमें कुछ अनोखा नहीं है। Now syngamy, syngamy is the actual process of fertilization, इसको सिनगैमी के नाम से जाना जाता है। This is the actual process of fertilization जिसमें male and female gamete fuse होते हैं। So syngamy result in the formation of a diploid zygote. Zygote कैसा होता है? डिप्लॉइड, यानी कि 2n, इसका प्लॉइडी लेवल होगा 2n, डिप्लॉइड यानी कि 2n। ठीक है ना, क्योंकि बच्चों आप सिंपल सी बात है समझिए, जो मेल गैमीट थे दोनों के दोनों हैप्लॉइड गैमीट्स होते हैं, हैप्लॉइड गैमीट ही फ्यूज होते हैं। अच्छा, अब एक प्रश्न आता है कि अगर कोई गैमीट और ज्यादातर केसेस में फीमेल गैमीट डिप्लॉइड कंडीशन का हो तो क्या होगा? ध्यान दीजिए, अगर फीमेल गैमीट डिप्लॉइड कंडीशन में ऑलरेडी है तो उसको किसी फर्टिलाइजेशन की जरूरत नहीं है, वो straight away can give rise to an organism, ठीक है ना। मेल गैमीट डिप्लॉइड नहीं होते हैं, male gametes are not diploid, लेकिन कई बार हो सकता है किसी एबरेशन के कारण डिप्लॉइड बन ही गया, तो डिप्लॉइड हो गया तो वो वायबल नहीं रहेगा और फर्टिलाइजेशन नहीं कर पाता। इसके पीछे का लॉजिक आपको बता दूं, फीमेल एग के पास होता है साइटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स, है ना, और जो स्पर्म सेल्स होते हैं ज्यादातर उनमें साइटोप्लाज्म जरा कम होता है, बहुत मिनिमम साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है ना। इसकी वजह से वो एक न्यू इंडिविजुअल को गिव राइज नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। सिया वेलकम, रिया भी आ चुकी हैं, आ, छविलाल आ चुके हैं, क्या बात है, बहुत सारे बच्चे आ गए हैं। तो चलिए स्वागत है बच्चों आप सभी का। तो ये तो समझ गए कि भाई सिनगैमी में क्या होगा, डिप्लॉइड जाइगोट बनेगा। Sometimes the female gamete develop into adult organism without fertilization through parthenogenesis. Parthenogenesis. अब जैसा कि मैंने बताया कि फीमेल जो एग है वो अगर डिप्लॉइड है तो बहुत आसानी से वो न्यू इंडिविजुअल में फॉर्म हो सकता है, लेकिन कई बार यह भी देखने को मिलता है कि अनफर्टिलाइज्ड एग न्यू ऑर्गेनिज्म में तब्दील हो गए, वो भी पार्थेनोजेनेसिस ही है, लेकिन दोनों में फर्क है। दोनों में फर्क यह है कि जिसमें अनफर्टिलाइज्ड स्ट्रक्चर डेवलप हो गया इंडिविजुअल में, उसमें कुछ फर्टिलाइज्ड भी होते होंगे, ठीक है ना, और जिनमें डिप्लॉइड एग आते हैं उसमें तो वही कंटिन्यूअस रहता है। इसको जरा कुछ एग्जांपल्स के माध्यम से समझते हैं। उन्नत राकेश स्वागत है, सौरभ स्वागत है बच्चों आप सभी का, ठीक है ना। चलिए इसको समझते हैं, पार्थेनोजेनेसिस के टाइप्स भी समझते हैं। पार्थेनोजेनेसिस कहां कहां देखने को मिलता है, पिछले सेशन में भी हमने चर्चा करी पार्थेनोजेनेसिस के बारे में, बताया था मैंने, उतना डिटेल में हमारे पास वक्त नहीं था। So it is found in many non vertebrates में पाया जाता है और कुछ वर्टिब्रेट्स में भी पाया जाता है, जैसे कि रोटिफर्स हो गए, एफिड्स हो गए, बीज हो गए और क्रस्टेशियंस हो गए। तो कुल मिला के आर्थ्रोपॉड्स में पाया जाता है, कई मोलस्कन्स में पाया जाता है, क्रस्टेशियंस जैसे हो गए। It also occurs in a few vertebrate, कुछ वर्टिब्रेट्स में भी देखने को मिलता है। अब एक चीज तो जरूर है कि पार्थेनोजेनेसिस जहां पर भी हो रहा है वो कंडीशन मोनोपेरेंटल है, लेकिन इसका मतलब यह कतई नहीं कि जो ऑर्गेनिज्म पार्थेनोजेनेसिस से डेवलप होते हैं उनमें sexual reproduction हो ही नहीं सकता। हो सकता है, लेकिन किसी किसी में नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि वही कंडीशन कि अगर डिप्लॉइड फीमेल एग की लेइंग हो रही है, जैसे कि कॉकेशियन लिजर्ड में, तो हर बार फीमेल ही आएगी। भाई डिप्लॉइड एग लेकर दिया फीमेल ने, फीमेल डेवलप हो गई, फिर उस फीमेल ने डिप्लॉइड एग लेकर दिया, तो यही क्रम चलता रहेगा, डिप्लॉइड ही डिप्लॉइड चलते रहेंगे, ठीक है ना।
अमन पूछ रहे हैं सर ये कौन से क्लास का चैप्टर? बच्चे क्लास ट्वेल्थ का पहला चैप्टर है Reproduction in Organisms, ठीक है ना। और इलेवेंथ का पहला चैप्टर है द लिविंग वर्ल्ड, उस पर भी चर्चा चलेगी, लेकिन हमने शुरुआत करी है ह्यूमन फिजियोलॉजी से, यानी कि डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन से। कल उस पर आगे चर्चा चलाएंगे, ईसोफेगस और स्टमक के बारे में डिस्कशन करेंगे। और बच्चों सैटरडे के दिन, शनिवार के दिन शाम को छह बजे आप लोगों के साथ एक अद्भुत अनोखा सेशन लेने जा रहा हूं। पहली बार इस चैनल पर, पहली बार एक अनोखा सेशन वोल्केनो के ऊपर। आप लोगों ने देखा होगा, सारे बच्चे आइएगा अपने सारे दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ। आपको वोल्केनो और उसका क्या इंपॉर्टेंस है हमारी बायोलॉजी में यह भी पता चलेगा, और क्या इंपॉर्टेंस है NEET में यह भी पता चलेगा, और वो तो सेशन में ही पता चलेगा। तो आपको आने की है आवश्यकता शाम को छह बजे। और मिला थैंक यू बच्चे फॉर द चॉकलेट्स। शाम छह बजे शनिवार के दिन द वॉल्केनो के ऊपर है सेशन, मिस मत करिएगा। लाइव का मजा ही और है। आप, मुझे पता आप लोग देखते हैं बाद में भी। तो बच्चों मोनोपेरेंटल होता है, मोनोपेरेंटल यानी कि पार्थेनोजेनेसिस जब होगा उसमें बाई पेरेंटल का कोई आवश्यकता ही नहीं है, मोनोपेरेंटल कंडीशन डेवलप होगी, ठीक है ना। पार्थेनोजेनेसिस कितने तरीके का होता है? नेचुरल भी हो सकता है और आर्टिफिशियल भी हो सकता है। भाई नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस नेचर में ऑटोमेटिकली हो रहा है, आर्टिफिशियल को हमने ढूंढ लिया, इंड्यूस कर दिया <clears throat> प्रोसेस को। तो देख लीजिए जैसे यहां पर <clears throat> diploid female honey bee, this is female bee, ये करती है मियोसिस, एग्स प्रोड्यूस होते हैं, ए और बी मान लीजिए दो तरह के एग्स प्रोड्यूस हो गए, और वो दोनों के दोनों बिना फर्टिलाइजेशन के अगर एक एडल्ट में डेवलप हो जाते हैं, यंग वन प्रोड्यूस होता है, तो वो होते हैं हैप्लॉइड इंडिविजुअल। और वो हैप्लॉइड कैसे, कौन से हैं? मेल बीज। तो डिप्लॉइड हमेशा फीमेल होगी, सो फीमेल बी और honey bee is always diploid, female bee is diploid two N, और male, male bee is haploid, ठीक है ना। ये कंडीशन हमेशा फिक्स रहता है। अच्छा, फीमेल में भी दो तरह की देखने को मिलती हैं हमें हनी बीज। फीमेल में दो तरह की हनी बीज देखने को मिलती है, कौन सी है? एक क्वीन है, एक वर्कर है। तो worker is sterile female, worker sterile female है क्योंकि वर्कर बी के डेवलपमेंट में हार्मोन्स की कमी रखी गई है उसके फीडिंग प्रोसेस में। क्वीन को खिलाया गया रॉयल जेली, तो जब जिसको रॉयल जेली खिलाया गया, आ, रिया पूछ रही है डिप्लॉइड कैसे? तो बच्चों डिप्लॉइड ऐसे कि फीमेल का हमेशा प्रोडक्शन होगा फर्टिलाइजेशन के थ्रू। ये देखो This is diploid female bee, this is haploid male. तो हैप्लॉइड मेल में तो मियोसिस होगा नहीं, खुद ही हैप्लॉइड है, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, तो माइटोसिस के थ्रू स्पर्म का प्रोडक्शन होगा। देखो लिखा हुआ है नो मियोसिस, या सिंपल लैंग्वेज में हम लिख दें कि स्पर्म का प्रोडक्शन होगा माइटोसिस के द्वारा, ठीक है ना। सेल डिवीजन का एक टाइप है माइटोसिस, एक है मियोसिस। तो माइटोसिस के द्वारा स्पर्म प्रोड्यूस होंगे और फर्टिलाइजेशन के द्वारा डिप्लॉइड फीमेल बीज का होगा प्रोडक्शन। अब आप देखिए कि वो जो हैप्लॉइड मेल का स्पर्म है, अगर वो फर्टिलाइज ना हो तो वो कुछ नहीं बनेगा। Male sperm if it is not fertilized it will not develop into anything. It is always the female eggs if not fertilized develop into the haploid male bee. ठीक है ना। तो कहने का मतलब है कि मदर से ही तो होगा प्रोडक्शन, फादर के स्पर्म से, फादर जो मेल हनी बी है उसके स्पर्म से कोई ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस नहीं होता, हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। इसके बारे में आप लोग जानते हैं, इलेवेंथ में भी पढ़ा हुआ है आपने इसके बारे में, और ट्वेल्थ में अभी और डिटेल में पढ़ेंगे, जेनेटिक्स यूनिट में डिटेल में इसके बारे में पढ़ा जाता है, ठीक है ना। Worker are females, absolutely correct. अच्छा ये देखो आर्टिफिशियल प्रोसेस है, तो आर्टिफिशियल प्रोसेस बहुत तरीके से इंड्यूस किया जाता है, इलेक्ट्रिक शॉक से इंड्यूस किया जा सकता है, टेम्परेचर, पीएच, बहुत तरह के स्टिमुलस देकर के, केमिकल, फिजिकल, अलग-अलग स्टिमुलस के द्वारा। चलिए आगे चलते हैं और डिटेल में करते हैं चर्चा इसके बारे में। नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस, नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस क्या प्रोसेस है? रेगुलर फेनोमेना है बच्चे, it is regular phenomena in the life history of some animals. कुछ ऑर्गेनिज्म के जीवन में यही चलता है, this is the regular process. कभी-कभी लार्वा भी एग लेकर देते हैं, कुछ एक लार्वा भी है, जैसे गॉल फ्लाई के लार्वा हैं, लिवर फ्लूक का लार्वा है। लिवर फ्लूक का लार्वा एक स्टेज से दूसरे स्टेज में तब्दील होता है, तो उसको भी कह देते हैं कि एक तरह का पार्थेनोजेनेसिस ही है, ठीक है ना। सो now तो it may be complete natural parthenogenesis, incomplete natural parthenogenesis या पीडोजेनेटिक पार्थेनोजेनेसिस। पीडोजेनेटिक पार्थेनोजेनेसिस का मतलब है कि लार्वल स्टेज में ही सेक्सुअल मैच्योरिटी आ जाती है, इसको पीडोजेनेसिस कहते हैं, ठीक है बच्चों। इसके अलावा देखिए आपने सैलामेंडर के बारे में भी पढ़ा हुआ है। सैलामेंडर में क्या होता है कि वो लगभग लार्वल स्टेज में ही रहता है, मेटामॉर्फोसिस नहीं हो पाता। जैसे फ्रॉग में मेटामॉर्फोसिस हो जाता है, टैडपोल से फ्रॉग हो जाता है एडल्ट, तो ये हमारे जो एक्सोलॉटल लार्वा हो गए, सैलामेंडर हो गए, ये in a way they are in a larval form. तो उसमें भी हम कह सकते हैं कि भाई पीडोजेनेसिस प्रोसेस है। अगर पार्थेनोजेनेसिस होता है और sexual reproduction होता है तो पीडोजेनेटिक Reproduction है, ठीक है ना। नाउ कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस कहां होती है? In some rotifers and few vertebrate, इनमें कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस है। कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस का मतलब है कि भाई हमेशा पार्थेनोजेनेसिस से ही ये डेवलप करेंगे। जैसे कि ये कॉकेशियन लिजर्ड, आप देखिए ये छिपकली, ये कॉकेशियन लिजर्ड है। अब ये exactly black and white photo है, लिजर्ड है। अब ये कॉकेशियन है, ये तो अगली पिक्चर में आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाएगा, क्योंकि लिजर्ड तो सब ऐसी ही दिखती है, है ना। So they have all female population, इनमें ऑल फीमेल पॉपुलेशन है, मेल का कोई रोल नहीं है, फीमेल राज है। So there is no biparental sexual reproduction, जरूरत ही नहीं है इनको sexual reproduction की प्रोसेस की, लेकिन एग लेइंग मैकेनिज्म है। इसका मतलब है कि ये एक तरह से इवॉल्व हुए हैं इस तरीके से, यानी कि शुरुआत में इनमें भी sexual reproduction होता था, ये इवॉल्व कर गए। ये देख लीजिए, ये है द कॉकेशियन लिजर्ड, ठीक है ना। इसका हमने नाम पिछले सेशन में भी देखा था, लेसर्टा सेक्सिकोला अर्मेनिका और टिफ्लिना ब्राह्मीना। टिफ्लिना ब्राह्मीना एक छोटा सांप है जो हमारे देश में पाया जाता है, वेरी स्मॉल स्नेक, 15 सेंटीमीटर तक का होता है, 12 से 15 सेंटीमीटर लंबा सांप होता है, नॉन पॉइजनस, नॉन हार्मफुल, और ये भी ऑल फीमेल पॉपुलेशन से ही डेवलप होता है, मेल का यहां कोई रोल नहीं है, ठीक है ना। उर्मिला का कहना है मेल मर जाते हैं, नहीं बच्चे, मेल प्रोड्यूस ही नहीं होते। किसी जमाने में मेल जरूर प्रोड्यूस होते रहे होंगे, तभी तो एग लेइंग का जो रिचुअल है वो चलता आ रहा है। आप बात को समझिए, एग लेइंग का रिचुअल, जैसे हमने चर्चा करी एक सेशन में कि ऑर्डर कार्निवोरा को हमारा जायंट पांडा भी बिलोंग करता है, आइल्यूरोपोडा, जिसका जीनस है आइल्यूरोपोडा, जायंट पांडा बिलोंग करता है ऑर्डर कार्निवोरा को, और वो खाता है बांस की पत्तियां, ऑर्डर है कार्निवोरा। कैसे है? यानी कि उसने खाना छोड़ दिया, मतलब ऐसा एक अकेला मेंबर है ऑर्डर कार्निवोरा का जो कम संपूर्ण शाकाहारी हो गया। भालू भी हुआ है, बियर, बियर इज ओमनिवोरस, ठीक है ना, लेकिन कंप्लीटली शाकाहारी नहीं है। बट जायंट पांडा आइल्यूरोपोडा जो है, और वो भी रहता कहां है? चाइना में रहता है, वहां रहने के बावजूद भी कंप्लीट शाकाहारी। तो सोचिए, ऐसे अनोखे चीज भी होते हैं, है ना, ऐसी अनोखी चीजें भी दुनिया में देखने को मिल जाती हैं। चाइना में रहता है giant panda Ailuropoda, red panda, चलो अलग बात है कि रेड पांडा भी है, लेकिन जायंट पांडा, रेड पांडा तो हमारे देश में भी पाया जाता है, ईस्टर्न, हमारे कंट्री के सुदूर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में देखा जाता है रेड पांडा।
आइल्यूरस फुलजेंस, ठीक है ना, तो ये सारी है। अब वो बांस की पत्तियां खाता है तो शाकाहारी ही हुआ ना, और क्या बोलेंगे उसको, तो कार्निवोरा ऑर्डर को बोला। तो टिफ्लिना ब्राह्मीना एक छोटा सांप है, उसमें भी होता है पार्थेनोजेनेसिस, और वो भी कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस, और कोई उपाय ही नहीं है डेवलपमेंट का, तो ये है कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस। अब बात करते हैं इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस की। Some animals alternate sexual and parthenogenetic individuals develop, है ना, alternate between sexual and parthenogenetic individuals develop, alternate between, alternate sexual and partheno, alt in some, ओहो वेट वेट वेट, ये स्टेटमेंट थोड़ा सा गलत है। In some animals alternate sexual and parthenogenetic individual occurs, in लगाना जरूरी था, इन सम एनिमल। अब देखो शुद्ध बन गई लाइन, ठीक है ना। अनफर्टिलाइज्ड और fertilised eggs are produced depending upon environmental condition, यानी कि जैसी जरूरत उस तरह से डेवलपमेंट होगा। यह है इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस का रहस्य कि भाई सिचुएशन के हिसाब से होगा, जैसे कि डैफनिया में देखने को मिलता है, ठीक है ना। डैफनिया में काफी सारे बच्चे आ चुके हैं, कोमल आ गई हैं, मिलिंद तो पहले से ही थे, अल्फा एम, क्या बात है, स्वागत है बच्चों। तो इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस यानी कि मौसम के हिसाब से उसमें बदलाव होता है। डैफनिया में develops parthenogenetically under favourable condition, जब कंडीशन फेवरेबल होता है तो डैफनिया पार्थेनोजेनेसिस से डेवलप हो जाती है, ठीक है, यानी कि एग्स को फर्टिलाइज होने की आवश्यकता नहीं है। And from fertilised eggs during environmental stress, तो क्या शो करता है, ये बहुत छोटा जीव है, वन मिलीमीटर के करीब करीब होता है, आर्थ्रोपोडा को बिलोंग करता है, ठीक है ना, बहुत छोटा जीव है, क्रस्टेशियंस टाइप का, और ये फ्रेश वाटर इंडिकेटर है, यानी कि डैफनिया अगर पाया गया तो मान लीजिए पानी साफ है, ठीक है ना, अगर फ्रेश वाटर बॉडी है so you will get Daphnia. हाँ, तपस्वी हो गया है जायंट पांडा, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। अब बच्चों ध्यान से सुनिए, यहां पर fertilised egg develop during environmental stress, क्या यह साफ साफ इशारा नहीं कर रहा है कि जब एनवायरमेंटल स्ट्रेस की सिचुएशन आती है, यानी कि अब इनको अनफेवरेबल कंडीशन को अवॉइड करने की जरूरत है, तो ये फर्टिलाइज्ड एग ले करते हैं, यानी कि they resort to sexual reproduction. इसका मतलब साफ है, हर जगह आपको मैंने इशारा किया कि भाई sexual reproduction जहां पर भी होगा वहां पर वेरिएशंस को एक्यूमुलेट करने की आवश्यकता, एडवर्स कंडीशन से निपटने की आवश्यकता, क्योंकि गड़बड़ कंडीशन में नॉर्मल प्रोसेसेस नहीं चलेंगे, है ना। तो भाई मुश्किल वाला काम तो करना ही पड़ता, जब तक तबीयत ठीक रहती है तब तक खूब फास्ट फूड खाते हैं बच्चे, और जैसी तबीयत हुई गड़बड़ तो फिर वो कड़वा करेला खाना पड़ता है। खाना पड़ता है कि नहीं खाना पड़ता?
आप खुद ही बताइए, जब तबीयत गड़बड़ हुई तो डॉक्टर कह देते हैं भाई अब आप जो है बाहर का चीज मत खाइए और बॉइल्ड खाना खाइए, करेला खाइए, जैसे कि करेला जो अच्छा नहीं लगता वैसे। अब आप बताओ जब तबीयत ठीक होती है, कहीं बाहर घूमने जाओ, कोई पूछे आपसे कि क्या खाना पसंद करेंगे, तो आप दुनिया भर के फास्ट फूड, बर्गर, पिज्जा ये सब बता देंगे। आप में से कोई बच्चा है जो ये कहे नहीं मुझे ना करेले के चिप्स खाने हैं, करेले के चिप्स आते हैं लेकिन करेले के चिप्स खाने हैं, कोई ये बच्चा कहेगा? साउथ इंडिया में करेले के भी चिप्स बनते हैं, कड़वा करेला, राइट। तो ये डेफनिया है, डेफनिया देख लीजिए ऐसे डांस कर रहा है। ये डांस इसलिए कर रहा है, पानी में ये गोते लगाता रहता है, ऐसे घूमता रहता है, बस सीधी सी बात है, बड़ा सिंपल सा है मामला। तो अब देखते हैं हनी बीज में भी देख लो इनकम्प्लीट है। हनी बी का एग्जाम्पल अभी देखा, unfertilised egg develop into haploid drones. Drones क्या होते हैं? मेल ड्रोन्स। तो ड्रोन्स जो हैं बच्चे ये मेल हैं, these are male drones, ठीक है ना। Fertilized eggs give rise to diploid queen bees and worker bees. Queen bee और वर्कर बी फर्टिलाइज्ड एग्स के थ्रू प्रोड्यूस होते हैं। तो समझ गए इसका मामला, यानी कि मेल हैप्लॉइड होते हैं और जो फीमेल होंगे वो डिप्लॉइड होते हैं, बस इतनी सी बात है। Females are diploid, males are haploid. Now comes the viviparous animals. Viviparous animals, रुक जाओ रुक जाओ, हाँ वही तो मैं कहूँ ये विविपेरस कहां से कूद पड़ा बीच में, तो विविपेरस वाली स्लाइड आगे पीछे जंप हो गई। भाई टेक्निकल चीजें आपके हाथ में तो होती नहीं है कई बार, है ना। तो paedogenetic parthenogenesis, parthenogenesis in larva is called paedogenesis. Larval stage में अगर पार्थेनोजेनेसिस हो रहा है तो बच्चों गॉल फ्लाई के larva they lay egg which develop parthenogenetically into a new generation of larva, ठीक है ना। पार्थेनोजेनेटिकली लार्वा ही डेवलप कर देता है। लिवर फ्लूक भी एग्जांपल है, हालांकि आपके किताबों में इसका विशेष जिक्र नहीं किया गया है क्योंकि पीडोजेनेटिक पार्थेनोजेनेसिस बड़ा रेयर इवेंट है, इतना ज्यादा कॉमन इवेंट नहीं है। अब चर्चा करते हैं आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस के बारे में। सो एग ऑफ मॉलस्क हो गए, स्टार फिशेस हो गए, frog, hen etcetera can be induced to develop parthenogenetically by artificial stimuli. कुछ एक आर्टिफिशियल स्टिमुलाई हमने ढूंढ निकाले जिनके थ्रू पार्थेनोजेनेटिकली प्रोड्यूस कराए जा सकते हैं। बच्चों मुर्गियों के जो अंडे आते हैं, अब आप सोचिए मुर्गी रोज एक अंडा देती है। पोल्ट्री की जो हेंस होती हैं, लेयर्स जो होती हैं और बहुत प्रोलिफिक लेयर्स होती हैं, खूब ज्यादा अंडे ले कर सकती हैं। रोज सुबह सुबह मुर्गी ने एक अंडा देना है। अब आप सोचिए इतना तो sexual reproduction हो ही नहीं सकता। और खास बात यह कि खाली मुर्गियां ही रखी जाती हैं, लेकिन वो फिर भी रोज एक अंडा दे रही है। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ उनके खाद्य पदार्थ हार्मोन्स की वजह से है, ठीक है ना। उनको ऐसे डेवलप किया गया कि वो अनफर्टिलाइज्ड एग्स देती हैं। अब आप ये ना समझें कि उन अंडों से चूजा निकलेगा, उन अंडों से चूजा नहीं निकलेगा क्योंकि वो फर्टिलाइज्ड ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या वो अंडे शाकाहारी हो गए? भाई क्या वो शाकाहारी हो गए? कई लोग कहते हैं मिशन 2030 याद है, आप ही लोगों की वजह से कर, कर पाऊंगा मैं, सीधी सी बात है, मैं अकेला क्या करूंगा। आप सब मना कर दें कि नहीं मिशन 2030 में नहीं जाना, तो मैं अकेला क्या कर लूंगा, मिशन रद्द हो गया। मिशन 2030 तभी चलेगा जब आप उस मिशन का हिस्सा रहेंगे, और मैं चाहे जहां रहूं 2030 में नीलगिरीज में जरूर मिलूंगा, ठीक है। ये प्रॉमिस मेरा आप सबके लिए है, आप सबसे है मेरा ये प्रॉमिस, मैं कहीं भी रहूं, ठीक है ना, नीलगिरीज में मिलेंगे 2030 में, ठीक है। आप सब तब तक डॉक्टर बन जाएं, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं और मुझे भरोसा है आप सब डॉक्टर जरूर बनेंगे, जरूर बनेंगे। चलिए बच्चों, कौन कौन से स्टिमुलस होते हैं देख लेते हैं। प्रिकिंग ऑफ अ नीडल, एक नीडल को प्रिक कर दिया गया ओवम के अंदर, तो कई तरह के एग्स में ये इंड्यूस कर देता है पार्थेनोजेनेसिस को, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है, इलेक्ट्रिक शॉक का ये नहीं कि 440 वोल्ट लगा दी गई करंट, हल्का फुल्का बहुत माइल्ड शॉक दिया जाता है। चेंज इन टेम्परेचर और पीएच, तो ये साइंटिस्ट ने ढूंढ निकाला। तो ये तो फिजिकल हो गए। Chemical, urea, fatty acid, ether, chloroform, water, ये बहुत तरह के स्टिमुलस हैं जो आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस को इंड्यूस करते हैं, ठीक है ना। अब चलिए चर्चा करते हैं कि अब फर्टिलाइजेशन हो गया, अब चर्चा करते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स के बारे में। पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, ठीक है। तो मिशन 2030 पक्का है ना? सारे बच्चे तैयार हैं ना मिशन के लिए? हाँ जी बिल्कुल एकदम तैयार रहिए, क्योंकि ये मिशन तो होना ही होना है, ठीक है ना। और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक ये बात भी पहुंचे। अच्छा बच्चों, एक बड़ी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, अनाउंसमेंट ये है कि आपने देखा भी होगा 12 तारीख और 13 तारीख को हमारे सेशंस काफी ज्यादा होने वाले हैं इस चैनल पर, 12 तारीख और 13 तारीख, ठीक है ना। तो शाम तीन बजे से, दोपहर तीन बजे से सेशन स्टार्ट हो जाएगा। अनुगुप्ता सर शुरुआत करेंगे, फिर निखिल सर, फिर मैं, फिर अनुगुप्ता सर और फिर फिर निखिल सर हैं। तो ये कंटिन्यूअस फिर चलता रहेगा, ठीक है ना। इस दौरान मेरे जो सेशंस मतलब होने हैं वो मैं आपको बता देता हूं। फ्राइडे के दिन तो एज यूजुअल नॉर्मल सेशंस होने वाले हैं, यानी कि कल, कल मेरे सेशंस नॉर्मल होंगे, जैसे होता है छह बजे और आठ बजे, आज भी होगा आठ बजे एक और सेशन होगा। सैटरडे के दिन मैं सुबह सवा आठ बजे आप लोगों को करवाने आऊंगा डीपीपी ऑन दिस चैप्टर। इसी चैप्टर पर डीपीपी करेंगे। तो बच्चों डेढ़ पौने दो घंटे का मैंने इवेंट रखा हुआ है, तो आप लोगों को आना है और करीब करीब आप मान के चलिए करीब 40 टू 50 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, यानी कि इस पूरे चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस कर लेंगे, कोई भी क्वेश्चन बचा नहीं रहेगा। तो सुबह सुबह हमने वो कार्य कर लिया और शाम को फिर क्या करेंगे, शाम को यानी कि छह बजे वाले इवेंट में हम ज्वालामुखी के ऊपर करेंगे चर्चा, द वॉल्केनो के ऊपर होगी होगा सेशन शाम छह बजे। और रात को आठ बजे फिर एज यूजुअल करेंगे अपना बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के ऊपर beat the NEET. Beat the NEET crash course start हो चुका है। आपने देखा कि किस तरह से लिविंग वर्ल्ड पर भी हमने काफी सारे क्वेश्चंस किए हैं और आज से शुरू हो रहा है क्या कहते हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। और आप लोग ना लाइक करना भूल जाते हैं जरा, तो याद दिला देना पड़ता है क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जितने हो सेशन में उससे अधिक लाइक हो तो जरा अच्छा लगता है कि सेशन में हाँ भाई बच्चे हैं और उन्होंने अपनी अटेंडेंस भी मार्क करी। अब पता लगा आप लोग प्रॉक्सी वाले बच्चे हैं, प्रॉक्सी अटेंडेंस करते हैं तो गड़बड़ काम है। Now now post fertilization event क्या होते हैं ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन? पोस्ट का मतलब है बाद में, फर्टिलाइजेशन के बाद के जो इवेंट हैं उनको कहते हैं post fertilization event. All the event that occurs during sexual reproduction after the fusion of gamete are called post fertilization event. जो फ्यूजन के बाद हो रहे हैं वो पोस्ट फर्टिलाइजेशन। इनमें जाइगोट सबसे अधिक वाइटल लिंक है बच्चों, जाइगोट ही मेन लिंक है। It ensures continuity of species between organism of one generation and the next. तो ये तो कहानी की बात है, जाइगोट ही है जो कंटिन्यूटी को बनाता है, ठीक है ना। Development of zygote depends on the type of life cycle of organism and the environment it is exposed to. किसी में अंडे से डेवलपमेंट होता है, किसी में लाइव बर्थ होता है, किसी में ओवोविविपेरस डेवलपमेंट होता है। तो ये क्या है, ये डिपेंड करता है किस तरह के एनवायरनमेंट में उसकी ग्रोथ हो रही है, लाइफ साइकिल कैसा है, कोई हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, कोई डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है। तो सारी की सारी चीजों को ध्यान में रख करके ही हम एक चीज को समझ सकते हैं। Riya thank you, technology gyms, Shubham, Rohit, Ravi, Saurabh, बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं, ग्रेट। और आपने तो मौका ही नहीं छोड़ा कहने के लिए, जितने बच्चे हैं उनसे भी अधिक लाइक है, क्या बात है, थैंक यू सो मच। अच्छा बच्चों एक चीज और, आप सब अपने दोस्तों से भी इस चैनल को सब्सक्राइब कराएं जरा, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। चैनल को सब्सक्राइब अगर आप लोग नहीं करेंगे, चैनल नहीं ग्रो करेगा, चैनल नहीं ग्रो करेगा तो मुझे एनर्जी कहां से मिलेगी। तो ये आप लोगों का नैतिक जिम्मेदारी है। 2030 मिशन में जो भी बच्चे शामिल होने जा रहे हैं उन बच्चों को मैं एक टास्क दे रहा हूं, इस चैनल को बच्चे डेवलप कराना है। 2030 तक तो खैर 1 मिलियन से ज्यादा करना है, ठीक है ना। लेकिन अभी आ, के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से आप लोगों को सारे बच्चों से इस चैनल को सब्सक्राइब करवाना है, क्योंकि बहुत से बच्चों को नहीं पता है इसके बारे में, ठीक है ना। और मैंने कोर्सेज स्टार्ट कर भी दिए हैं, कोर्सेज तो मिल जाएंगे, जो कुछ है सब रिकॉर्डेड रहेगा, नथिंग इज गोइंग एनीवेयर। लेकिन ये आपका फर्ज है, दायित्व है, जिम्मेदारी है कि इस चैनल को भी भाई ग्रो करवाइए, ठीक है ना। नाउ जो ऑर्गेनिज्म हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करते हैं, यानी कि हैप्लॉइड कंडीशन में रहते हैं, जैसे क्लेमाइडोमोनस, जाइगोट अंडरगोज मियोसिस, खत्म, जाइगोट का काम खत्म। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में फर्दर डेवलपमेंट मियोसिस के थ्रू है, यानी कि हैप्लॉइड हो गए हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल वाले, वो आगे जाइगोट को डिवाइड ही नहीं करने देते, एक बार डिवाइड करेंगे मियोसिस कर जाएंगे, meiosis division. While in organism showing diplontic life cycle, zygote mitosis करता है। Zygote develops into an embryo, यानी कि एम्ब्रियोजेनेसिस। तो किसमें दिखेगा एम्ब्रियोजेनेसिस? ये कहना कि पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट के तहत हर ऑर्गेनिज्म में एम्ब्रियोजेनेसिस होता है गलत है। जिनमें हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है उनमें एम्ब्रियोजेनेसिस नहीं होता है, जिसमें डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है उनमें होता है एम्ब्रियोजेनेसिस। ये हैप्लॉन्टिक और डिप्लॉन्टिक क्या है? इलेवेंथ में प्लांट किंगडम में इसको बखूबी आपको पढ़ाया गया है, हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और हैप्लोडिप्लॉन्टिक। जब मैं प्लांट किंगडम स्टार्ट करूंगा एक बार फिर बता दूंगा, जरा शॉर्ट में बता देता हूं। हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल उन ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलती है जिनमें जनरल बॉडी जो है हैप्लॉइड रहता है, जैसे क्लेमाइडोमोनस, सबसे बढ़िया एग्जांपल है क्लेमाइडोमोनस। एक सिंगल सेल घूम रहा है, हैप्लॉइड है, पानी में घूम रहा है, दौड़ दौड़ दौड़ा मचाए हुए। जब दिखा कि एडवर्स कंडीशन है, नॉर्मल कंडीशन में तो multiple fission, multiple fission, multiple fission, खूब क्लेमाइडोमोनस, खूब क्लेमाइडोमोनस, क्लेमाइडोमोनस, क्लेमाइडोमोनस ही क्लेमाइडोमोनस, ठीक। जब दिखा एडवर्स सिचुएशन, अब तो हालत पतली, अब क्या करेंगे? तो दो Chlamydomonas they behave as gamete आकर के आपस में फ्यूज, बोले अब तो फ्यूजन जरूरी है, फ्यूज हुए, जाइगोट बनाया, जाइगोट रेस्टिंग स्टेज में चला जाता है। जाइगोट जब बना तो एक प्रोटेक्टिव शेल मिल गया, एक प्रोटेक्टिव कवरिंग मिल गई, है ना। हाँ जी डॉक्टर शेख स्वागत है, मुस्कान, तनुजा, कहां थे आप लोग भाई? टाइम से आ जाया करो सारे के सारे बच्चे। और चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, और करना ही नहीं, मुझे पता आप सबने किया हुआ है, एक ही बात रोज थोड़ी कहूंगा, करवाना भी जरूरी है। जैसे आज सेशन में देखो कितने हैं सब्सक्राइबर, मैं आप लोगों को टास्क भी देता रहूंगा, आपको इरिटेशन होगी मुझे पता है, लेकिन मैं किससे कहूं बताइए? मैं क्या अपने मोहल्ले में निकल जाऊं मोबाइल लेकर के कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो? आप खुद बताइए मैं किससे कहूंगा? Who should I tell?
तो ये किसकी जिम्मेदारी है? मिशन 2030 के लिए जो बच्चे तैयार हैं, आप सब, आप सभी की जिम्मेदारी है। तो जितने बच्चे हैं सेशन में, आप लोग सब सब एक टास्क ले लीजिए, होमवर्क है कि आज के आज मिनिमम 10-10 सब्सक्राइब करवाने हैं। बस इतना सा काम कर लो, हो गई। चैनल पे सब्सक्रिप्शन हो जाएंगे, सब्सक्राइबर्स बढ़ जाएंगे। मैं और थोड़ी कुछ कहता हूं आपसे, इतनी सी बात तो है। 34.3 पे अटका हुआ है, इसको 34 से 35 करना है और आज ही करना है, कोशिश करिए, ठीक है ना। 34.3 से 35 के कर देना है, राइट, हो जाएगा। मंसूर मान गए हैं, उर्मिला भी मान चुकी है, प्रद्युमन ठीक है, ग्रेट, उन्नत राकेश, सीड शो, प्रेरणा, प्रद्युमन टेक्नोलॉजी, जेम्स, सरफराज, अखिल, मुस्कान, तनुजा, उर्मिला। मुझे पता है मेरे सारे बच्चे ये होमवर्क जरूर करेंगे, ठीक है ना। आज रात को सोने से पहले, नींद में, सोना मतलब गोल्ड नहीं, सोने से पहले, नींद में जाने से पहले मैं इस चैनल को देखना चाहता हूं 35K, ठीक है। सबने कह दिया, कोमल भी मान गई है, कोमल ने भी कह दिया, अब तो होके रहेगा, है ना, सारे बच्चे मान गए, ठीक है। Let's see, tryst with destiny. जब आजादी हुई थी तो स्पीच दी थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, वहां पर कहा था ट्राइस्ट विथ डेस्टाइनी। तो आज हमारा ट्राइस्ट विथ डेस्टाइनी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इस चैप्टर में अब ज्यादा कुछ है नहीं, इसलिए बातचीत थोड़ी सी चल रही है। नाउ एम्ब्रियोजेनेसिस में क्या क्या होता है बच्चे? एम्ब्रियोजेनेसिस में सेल डिवीजन होगा to increase the number of cell, cell enlargement होगा टू इंक्रीज द वॉल्यूम और वेट ऑफ लिविंग सेल, यानी कि इसको ग्रोथ भी कह सकते हैं। सेल डिफरेंशिएशन होंगे for the formation of different kind of tissues. बस मतलब डिवीजन स्टार्ट हो जाएगा। जो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल वाले हैं उनमें पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में development start. Depending on whether the development of zygote occurs inside or outside of the body of the female organism, animals are categorized as oviparous and viviparous. ये दो तरह के जीव हैं, ओविपेरस और विविपेरस। किस बात के मद्देनजर डिपेंड करता है कि फीमेल पेरेंट की बॉडी के अंदर डेवलपमेंट हो रहा है या बाहर डेवलपमेंट हो रहा है। समझ में आ रही बात? अब आप देखिए, बर्ड्स के केस में डेवलपमेंट बाहर होता है, उसका रीजन भी है, लॉजिक भी है, क्योंकि बर्ड्स को उड़ने का काम है। अगर वो उड़ेंगे और बेबी का जो डेवलपमेंट है बॉडी के अंदर हो रहा है तो समस्या आएगी, बॉडी हैवी हो जाएगी और परेशानी हो जाएगी, ठीक है ना। अच्छा, लैंड पे रहने वाले और एक्वेटिक कंडीशन में रहने वाले भी बहुत से जीव एग ही ले करते हैं, ठीक है। क्यों करते हैं एग ले? एग लेइंग का जो प्रोसेस है, जो मैकेनिज्म है, वो सिंपल है जरा compare to giving birth to live young one.
समझ में आई बात? तो egg laying process is a rather simple process compare to the giving rise to the young ones. तो एग लेइंग प्रोसेस में लेकिन एक रिस्क रहता है, एग ब्रेक हो सकता है। आपने कई दफे देखा होगा कि कोई स्नेक आता है, चिड़िया के अंडों को उनके ऊपर अपना शिकार बना लेता है, अंडों को खा जाता है। तो इसमें फर्क मतलब नुकसान ज्यादा है, अनडेवलप्ड है, एक तो भाग नहीं सकते, तो इसलिए लाइव यंग वन को बर्थ देने की प्रक्रिया स्टार्ट हुई। अच्छा, इस लाइव यंग वन के बर्थ की प्रक्रिया में भी कुछ बेचारे इमेच्योर रह गए, जैसे कैंगरूज। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया अलग हो गया बाकी पूरे कॉन्टिनेंटल लैंड मासेस से, और वहां पर जो मर्सुपियाल रह गए वो थोड़ा सा इंटरमीडिएट टाइप रह गए, यानी कि एग लेयर और कंप्लीट, जिसको हम विविपैरी कहते हैं, कंप्लीट यंग वंस का प्रोडक्शन होना। नाउ एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ये दो समझने जरूरी हैं। So these are the animals which lay fertilized on unfertilized eggs. External fertilization जिसमें होगा वो दो तरह के अंडों को रिलीज कर सकते हैं, या तो फर्टिलाइज्ड एग को रिलीज करेंगे या अनफर्टिलाइज्ड एग को रिलीज करेंगे। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जिनमें होगा। अब एक क्वेश्चन है कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जिसमें हो रहा है, यानी कि रिलीज हो रहे हैं गैमीट बाहर, उसमें आ, फर्टिलाइज्ड एग नहीं आ सकते। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में फर्टिलाइज्ड एग नहीं आएंगे। क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि ऑलरेडी अगर फर्टिलाइज्ड हैं तो फिर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कैसे होगा? तो ये शब्द यहां पर गलत लिखा हुआ है, सही नहीं है। So these are the animals which lay unfertilized eggs. ये अनफर्टिलाइज्ड एग ही ले करेंगे क्योंकि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो रहा है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन का मतलब है एक्वेटिक मीडियम में फर्टिलाइजेशन, हवा में नहीं होगा किसी ऑर्गेनिज्म का फर्टिलाइजेशन। समझ में आई बात? तो एक्वेटिक मीडियम में होगा फर्टिलाइजेशन, यानी कि the females will lay the egg and males will release the gamete in that water medium only. ठीक है, समझ में आ गई बात? Now these are the animals which give birth to young individuals. ठीक है ना, ये यंग इंडिविजुअल्स को गिव राइज करते हैं। ओहो, वेट वेट वेट, बात यहां गलत नहीं लिखी हुई है, मैं बता रहा हूं क्या गलत हुआ है। बताते बताते समझना पड़ता है यहां क्या गलत हुआ है। और यहां पर वो फर्टिलाइज्ड गलत नहीं था, ये ऊपर की हेडिंग गलत है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन नहीं होगा ये। यहां पर क्या आएगा एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की जगह पर?
ओविपेरस है बात की नहीं, और यहां आएगा विविपेरस। बस इतनी सी बात थी। ये चढ़ गया है गलत, और ये इसलिए चला चढ़ा गलत कि मेरी तबीयत थोड़ी सी कल थी गड़बड़, है ना, तो मैं इसको देख नहीं पाया था, लेकिन अब तो तबीयत ठीक है। तो यहां पर लिख लेते हैं ओवीपेरस, ओवीपेरस, और ये क्या है, विविपेरस, ठीक है ना। सो नाउ अब देखो बात हो गई ना पक्की। So these are the animal which lay fertilized और अनफर्टिलाइज्ड एग। भाई ओवीपेरस हैं तो दोनों तरह के एग ले कर सकते हैं, फर्टिलाइज्ड एग भी ले कर सकते हैं और अनफर्टिलाइज्ड एग भी ले कर सकते हैं। तो अब देखो डेफिनेशन क्या बनी, अगर तो बच्चे फर्टिलाइज्ड एग ले कर रहे हैं ओवीपेरस, इसका मतलब है इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो रहा है, फर्टिलाइज्ड एग ले कर रहे हैं, जैसे कि हमारी वो क्या कहते हैं बर्ड्स हो गई, बर्ड्स में मेटिंग प्रोसेस होता है। और अनफर्टिलाइज्ड एग ले कर रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो रहा है, जैसे फिशेस में, एम्फीबियंस में, तो ये एग ले कर दिया और मेल ने भी अपना रिलीज किया। बच्चों रेप्टाइल्स में इंटरनल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है, ठीक है ना। ये तो बात हो गई वर्टिब्रेट्स की कि रेप्टाइल्स में और साथ ही साथ बर्ड्स में। इनवर्टिब्रेट में भी इंसेक्ट्स जो होते हैं वो फर्टिलाइज्ड एग को ले करते हैं। सोच लीजिए फाइलम आर्थ्रोपोडा में भी इंटरनल फर्टिलाइजेशन है, ठीक है। The fertilized eggs have a calcareous shell to protect them from the harsh environment. इनमें जो एग ले होता है, चाहे वो फर्टिलाइज्ड हो चाहे अनफर्टिलाइज्ड हो, सब में एक शेल रहता है। अच्छा, जो वाटर में होते हैं उनमें शेल जरा पतला होता है, बड़ा नाजुक सा शेल होता है, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं होता। लेकिन जो लैंड पर एग ले करते हैं उनके शेल जरा ज्यादा मजबूत देखने को मिलते हैं। और विविपेरस में क्या है, these are the animals which give birth to young individual. The eggs have no calcareous shell as they are protected inside the mother's body. अब ह्यूमन Reproduction के केस में आप देखें, ओवरी से जब रिलीज होता है ओवम, तो फेलोपियन ट्यूब में ही उसका जो है इस्थमस एम्पुलरी जंक्शन में होता है फर्टिलाइजेशन, और फिर यूटेरस में आके इंप्लांटेशन हो जाता है। तो ऐसे एग्स को किसी कैलकेरियस शेल की कोई आवश्यकता नहीं है। यह है बात दोनों के बीच में डिफरेंस। नाउ फ्लावरिंग प्लांट में क्या होता है, zygote is formed inside the ovule.
Ovule develop into the embryo, simultaneously ovule become the seed and ovary become the fruit. ये तो आप जानते ही हैं। The seed germinate after they are dispersed from the fruit and they produce new plants. ठीक, fusion of two haploid gamete result in the formation of a single diploid zygote बन जाता है। जाइगोट का फॉर्मेशन तो ऐसे ही होता है ना। In some organism zygote undergoes meiosis called zygotic meiosis, इस पर चर्चा कर चुके हैं। इसके बाद embryogenesis. So the process of development of embryo from the zygote is called embryogenesis. Embryo का जाइगोट से फॉर्मेशन होना एम्ब्रियोजेनेसिस कहलाता है। सिंपल सी बात है। एम्ब्रियोजेनेसिस में हम देखेंगे कि किस तरह से क्लीवेज डिवीजन्स होते हैं, ब्लास्टुला का फॉर्मेशन होगा, गैस्ट्रुला बनेगा और फिर इंप्लांटेशन। इसके बारे में ह्यूमन Reproduction चैप्टर में डिटेल में हम पढ़ेंगे। नाउ अब देखो, development of the zygote takes place either inside the body of the female parent और आउटसाइड। तो ये हो गए ओविपेरस और ये हो गए विविपेरस, क्योंकि एम्ब्रियोजेनेसिस ही हो रहा है बच्चे, एम्ब्रियोजेनेसिस ही हो रहा है पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट, उसमें कोई ओविपेरस तो कोई विविपेरस। ये देखो प्राइमेट्स हैं तो विविपेरस हैं, देख लिया। नाउ अब बात करते हैं ओविपेरस एनिमल्स के बारे में। ओविपेरस एनिमल्स कौन से हैं आप सब जानते हैं। ओविपेरस कौन से, कुछ नया नहीं है, लेकिन फिर भी बता देता हूं। रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स, रेप्टाइल्स और बर्ड्स यानी कि क्लास रेप्टिलिया और Aves lay fertilized egg in a safe place in the environment. किसी सुरक्षित जगह पर ही ये अंडे देते हैं। Eggs are covered by hard calcareous shell. After a variable incubation period, young ones hatch out from the egg. अंडे से बच्चे निकल आते हैं। इंक्यूबेशन पीरियड इसमें आवश्यक है। What is this incubation period? Incubation period का मतलब है एक तरह का रेस्टिंग टाइम, जब उनको टेम्परेचर, मतलब नॉर्मल कंडीशन में टेम्परेचर चाहिए, बहुत कम या बहुत ज्यादा टेम्परेचर नहीं। आर्टिफिशियल इंक्यूबेटर्स का भी यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। We can use, make use of artificial incubator इनके एग्स को इंक्यूबेट करने के लिए। इंक्यूबेशन के बाद प्रोड्यूस हो जाएंगे, ठीक है ना। Now the zygote develops into the young one inside the body of the female. ये विविपेरस एनिमल्स की विशेषता है। Animals giving rise to fully developed young ones. अब बच्चों ओवोविविपैरी के बारे में आपके साथ जरा मैं चर्चा कर लेता हूं। ओवोविविपैरिटी क्या होता है, ध्यान से सुनिए। आपके सिलेबस में ओवोविविपैरिटी के ऊपर बहुत ज्यादा डिस्कशन नहीं है, तो इसलिए मैंने उसके लिए कोई भी पॉइंट नहीं रखा, लेकिन आपको मैं बता देता हूं कि ओवोविविपैरिटी क्या है। Ovoviviparity is an intermediate condition between viviparity and oviparity, है ना। तो ओविपेरस जो एनिमल्स होते हैं वो एग ले करते हैं, और जो विविपेरस होते हैं वो give rise to young ones, ठीक है ना। यंग वंस का होता है प्रोडक्शन, यही होता है ना भाई, यही दो चीजें हैं। तो जो अब आप सोचिए, जो एग ले कर रहे हैं, ऐसा कोई सिचुएशन बन जाए कि अगर वो एग ले करते हैं तो उनके एग को है खतरा, और वो give rise to young one एकदम से कर नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? उसका रीजन है, उनकी एग लेइंग की हैबिट है। ध्यान से सुनिएगा बच्चे बात को, इवोल्यूशनरी प्रोसेस बता रहा हूं। कुछ ऑर्गेनिज्म उन जिनकी एग लेइंग की हैबिट है, उनको अचानक एनवायरमेंटल चेंज की वजह से अगर एग लेइंग रोकना पड़े तो कैसे करेंगे? They don't have any option. तो वो करते क्या हैं, उसी एग को अपनी बॉडी के अंदर रिटेन कर लेते हैं। और एग क्या है? Egg is a complete package जिसके अंदर खाना भी है, पानी भी है, सब है। एयर भी ट्रैप्ड रहती, थोड़ी सी एयर भी रहती है कि जब सांस लेना पड़े तो पहली ब्रीद वो अंडे से, अंडे में ऊपर की तरफ एक छोटा सा जगह होती है जहां पर एयर ट्रैप रहती है, ठीक है ना। तो ओवोविविपेरस वाले एग या एग जैसे स्ट्रक्चर को बॉडी के अंदर रिटेन कर लेते हैं। कहने का मतलब यह है कि एग को बाहर ले करना है, यही है ना ओवीपेरस में एग को बाहर ले करना, विविपेरस में एग का कोई लेना देना ही नहीं, एग फर्टिलाइज्ड बॉडी के अंदर ही हो गया और प्लेसेंटल कनेक्शन है, मदर की बॉडी के साथ कनेक्शन है, वहां से न्यूट्रिशन मिलता है। लेकिन जो एग वाले हैं उनका कोई प्लेसेंटल कनेक्शन नहीं होता है मदर की बॉडी के साथ, ठीक है ना, कोई प्लेसेंटल कनेक्शन नहीं है। तो वो एट मोस्ट क्या कर सकते हैं, एग या पाउच जिसके अंदर डेवलपिंग या वन है उसको बॉडी के अंदर रिटेन कर लिया, इसको ओवोविविपैरिटी कहते हैं। तो जब बर्थ होगा तो वो पाउच ही बाहर निकलेगा। अब आप सोचो अंडे का हार्ड शेल बॉडी के अंदर तो रह नहीं सकता, तो बॉडी के अंदर एक मेम्ब्रेन रहती है जिसके अंदर यंग वन डेवलप करते हैं। कहां कहां देखने को मिलता है? शार्क्स में देखने को मिलता है, स्नेक्स में देखने को मिलता है। कई तरह के स्नेक्स हैं जैसे क्रेट वगैरह हैं, तो वो क्या करते हैं, वो पाउचेस ही ले करते हैं, पाउचेस के अंदर होते हैं बच्चे, वो पाउचेस को फाड़ करके बाहर निकल आते हैं। समझ में आई बात? तो ये है कुछ एक एग्जाम्पल। शार्क्स में कई प्रजातियां हैं, तो शार्क में कई में तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है और ज्यादातर यंग वंस भी हो जाते हैं और ओवोविविपैरिटी भी देखी जाती है, क्योंकि शार्क को बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में जो रहना पड़ता है, ये है रीजन। समझ में आई बात? तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर अब समाप्ति की तरफ बढ़ रहा है। एडवांटेजेस देख लेते हैं sexual reproduction की। तो sexual reproduction के कुछ एडवांटेजेस बच्चों, वेरिएशंस देखो, ये तीनों गोल्डन रिट्रीवर हैं, एक ही प्रजाति के कुत्ते हैं, डॉग, ओहो सॉरी डॉग्स, एक ही प्रजाति के डॉग हैं, वैरायटी भी एक ही है, गोल्डन रिट्रीवर। और इसमें देखो, ये देखो, ये ब्राउन कलर के हैं महाशय, ये व्हाइट हैं, ये ब्लैक हैं। ऐसे ही संबोधित करना पड़ता है आजकल, बताया ना मैंने, ऐसे ही संबोधित करना पड़ता है, ठीक है, जरूरी है भाई, कई कई लोगों के फैमिली मेंबर भी होते हैं, तो अब क्या कर सकते हैं, अच्छी बात है। वेरिएशंस, ये देखो गोल्डन रिट्रीवर, ये मुझे बड़े अच्छे लगे तीनों कि एक ही ब्रीड है लेकिन देखो वेरिएशन देखो, अलग अलग कलर, दिन के टाइम पे इसका काम है, रात के टाइम पे इसका काम है, दिन में ये दिखाई ना दे, रात में ये दिखाई, अच्छा दिन में सब दिखाई देंगे, ठीक है ना, दिन में तो सब भी दिखाई देंगे, <laughs> शीर्षो पुराने एग्जाम्पल रहने दो, अब नए नए एग्जाम्पल्स से डिस्कशन होना चाहिए, है ना। तो ये देखो भाई, ये वेरिएशंस हो गए। अच्छा, इसके बाद क्या मिलता है? एडेप्टेशन मिलता है, एडेप्टेशन देखने को मिलता है। अच्छा, मैं अपनी सोसाइटी की हाल बताऊं, हमारी सोसाइटी में बड़े सारे लोग हैं जिनके पास डॉगीज हैं, तो किसी के पास वो 250 ग्राम वाला भी कुत्ता है और किसी किसी के पास वो 50-50 किलो वाले भी कुत्ते हैं। तो 250 ग्राम वाला कुत्ता समझ गया ना, इतना छोटा सा कुत्ता किसी काम का नहीं, मतलब वो सिर्फ आवाज निकालने वाला है, उससे तो अच्छा कोई आवाज वाला यंत्र ही ले लें जो भौंकने का काम करे। मुझे तो और कोई औचित्य नहीं समझ में आता, और 250 ग्राम के कुत्ते से क्या हासिल होगा उनको, I don't know. कौन सी सुरक्षा करेगा, वो खुद सुरक्षित नहीं है, किसी गाड़ी के नीचे आ जाए तो उसकी शामत आ जाए, वो खुद सुरक्षित नहीं है, वो क्या सुरक्षा करेगा। लेकिन लोगों ने पाल रखे हैं ऐसे डॉग्स, और एक कुछ लोग हैं जो वो 50-50 100-100 किलो वाले कुत्ते भी पाल रखे हैं, ठीक है ना। अच्छा, ये कुत्ते अपने मालिक से इतना ज्यादा नहीं अट्रैक्टेड होते हैं, किसी आगंतुक को देख लिया, नया आदमी, मेरे जैसा कोई इंसान, तो फिर आके ग्रीट करने की कोशिश करते हैं। मैंने कहा देखो बच्चे, मेरे बहुत से स्टूडेंट्स हैं, मुझे आपकी विशेष आवश्यकता नहीं है, तो मुझे परेशान खामखा ना करें, ठीक है। हद तो एक दिन हो गई कि कुत्ते को लेके निकलते हैं, भाई टहलाने तो जाएंगे ही, भाई सुबह शाम तो टहलाना ही पड़ेगा। तो अच्छा, कुत्ते को भी प्रेशर आता है, और हमारी सोसाइटी में स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है कि जहां तहां आप कुत्ते को उसको वो नहीं करवा सकते, भाई मना है, दूसरे लोग भी टहलते हैं घूमते हैं, तो लोगों के पास यंत्र हैं उसको साफ करने के लिए, टिश्यू पेपर लेकर के चलेंगे, एक कंटेनर लेकर के चलेंगे, ऐसे लटका के कंटेनर लेकर के चलते हैं। अच्छा, हुआ यूं कि एक दिन एक डॉग ने, उसने कुछ खा लिया होगा, ऐसा ऐसा वैसा जैसा तैसा कुछ खा लिया, जिससे लिक्विफिकेशन हो गया, ज्यादा लिक्विफिकेशन हो गया। अब लिक्विफिकेशन हो गया और उसको जो है बना मौसम, अब तो भाई कुत्ता है, मालिक समझ गए कि इसका मौसम बन गया, उसको साइड में ले जाकर के उन्होंने खड़ा किया और उसने अपना सारा आइटम परोस दिया, ठीक है ना, सारा आइटम, ओ सॉरी डॉग, सारा आइटम परोस दिया। और अब हल्का हो गया डॉग, हल्का हो गया। अब डॉग नाचने लगा, झूम रहा झूम रहा झूम रहा। मालिक की देख करके तो हालत टाइट हो गई कि इसको साफ करना जरा मुश्किल है। ड्राई मटेरियल है तो उठा के फेंक दिया डस्टबिन में, डस्टबिन में मतलब बहुत बदबू रहती है, ठीक है ना, उठा के फेंक दिया। अब अब वो उधर डांस कर रहा है डॉग खुशी के मारे। अब मैं देख रहा हूं कि ये करते क्या है, मालिक ने किया तो सही, लेकिन जब वो डांस करते करते वो अपनी पूंछ भी रगड़ देता है पीछे से मालिक को, मालिक को आया गुस्सा और उन्होंने दो किक मारे उस कुत्ते को।
मैं वहीं देख रहा था ना, मैंने कहा भाई साहब संभाल के संभाल के संभाल के, एनिमल वेलफेयर वाले अभी दौड़ करके आ जाएंगे कि आपने एक तो डॉग पाला हुआ है और डॉग का मौसम बनेगा तो कहां जाएगा आप बताइए। आपका पालतू डॉग उसका मौसम बनेगा तो वेयर will it go. तो बस इतनी सी बात है। तो तब से मैंने और भी कान पकड़ लिया, मैंने कहा ना बाबा ना, ये कुत्ता बिल्ली वाला खेल ही नहीं ठीक है। मेरे घर में बच्चों ने भी फरमाइश करी कि पापा ऐसा ही एक ले लेते हैं ढाई सौ ग्राम वाला, सस्ता भी आएगा। मैंने कहा ये चाहे चाहे ढाई सौ ग्राम का हो चाहे आधा किलो का हो, मुझे नहीं चाहिए, गाय थोड़ी ही है कि दूध देगी। तो ऐसी खतरनाक चीज को आप खुद बताओ, गाय थोड़ी ही है कि दूध देगा, है? सुबह चाय के लिए अगर दूध भी मिले तो भी काम चले। मतलब डॉग से तो बढ़िया मुझे बकरी भी लगती है कि कम से कम साइज उतना ही है, खाती है शाकाहारी खाना और दूध देगी, कम से कम चाय तो बनेगी, और डेंगू वेंगू हो जाए तो दूध भी बेच लो, दो हजार रुपए लीटर बिकता है बच्चे। सोचो सीजन में एक आध बार तो चांस लग ही जाता है कि दो हजार रुपए लीटर उसका दूध जाता है, ठीक है ना। तो आप समझ गए भाई, वेरिएशन बहुत तरह की भिन्नता बहुत भरपूर है हमारे संसार में। तो ये जो भिन्नता जो मैंने आपको बताई, ये गोल्डन रिट्रीवर हो गए, वो ढाई सौ ग्राम और पचास किलो के कुत्ते हो गए, वो क्या है, वेरिएशन ही तो है, नहीं तो डॉग तो सब एक ही हैं। कैनिस लूपस डोमेस्टिकस फैमिलियरिस है ना, Canis lupus familiaris is dog. समझ में आ गई बात सबको, ठीक है। और फिर इवोल्यूशन भी होता है, डोमेस्टिका कैट में लगता है, फेलिस डोमेस्टिका है ना, तो इवोल्यूशन भी है। ये देखो भाई एडप्टेशन, ये देख रहे हो एडप्टेशन, ये दोनों एक जैसे हैं, देख, लेकिन देखो रेगिस्तान में एडाप्टेड है, और साथ ही साथ इवोल्यूशन। आप चिढ़ाएं चाहे जितना, पूर्वज यही हैं, इनका कुछ कर नहीं सकते। तो ये कुछ एडवांटेजेस हैं जो हमें मिल जाते हैं Reproduction सेक्सुअल के थ्रू। अच्छा, डिसएडवांटेजेस भी हैं। कोई भी प्रोसेस ऐसा दुनिया में है ही नहीं एडवांटेज या डिसएडवांटेज दोनों जिसमें ना हो। जैसे NEET का एग्जाम, एडवांटेज तो खूब है, डिसएडवांटेज क्या है, पढ़ना बहुत पड़ता है, नहीं काफी ज्यादा पढ़ना पड़ता है। तो बच्चों डिसएडवांटेजेस क्या है, स्लो प्रोसेस है and requires a lot of time and energy, काफी वक्त और एनर्जी खर्च होती है क्योंकि स्लो प्रोसेस है। और बाई पेरेंटल प्रोसेस है, मतलब डिपेंडेंसी है ना भाई, दो पेरेंट है, दोनों पेरेंट राजी ना हो तो नहीं हो सकता sexual reproduction. ऐसा होता है एनिमल्स में, कई बार ऐसा देखने को मिला है कि जैसे एक राइनोसेरस की सब स्पीशीज थी नॉर्दर्न व्हाइट राइनो, जो अब खात्मे की कगार पर है। बीस साल पहले चार बचे थे, चार बचे थे, एक ही मेल था उसमें सूडान, नहीं हुआ Reproduction, नॉट पॉसिबल, ऐसा हो जाता कभी कभी। तो बाई पेरेंटल प्रोसेस है ना भाई, अगर वेजिटेटिव Reproduction होता, एसेक्सुअल होता तो एक ही पेरेंट ने कर लिया होता। Now fertilization has a chance factor, fertilization में एक चांस फैक्टर तो प्ले करता ही करता है अपना रोल। फर्टिलाइजेशन में जरूरी तो है नहीं फर्टिलाइजेशन, अगर फर्टिलाइजेशन चांस फैक्टर ना होता तो कोई चाइल्डलेस कपल होते ही नहीं, लेकिन होते कि नहीं होते, ये एक प्रैक्टिकल चीज है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ चैप्टर होता है समाप्त बच्चों, और करेंगे सैटरडे मॉर्निंग सवा आठ बजे डीपीपी सेशन इसके ऊपर। Ace NEET 2022 batch start हो चुका है, जिसमें संपूर्ण बायोलॉजी मैं करा रहा हूं बिल्कुल डिटेल में। आशीष दीवान सर, पंकज सर और कौशल सर स्टार्ट हो चुका है, दो सेशंस मेरे हो भी गए हैं। Prayas MBBS batch for NEET 2022 एक और बैच स्टार्ट हो चुका है, आप देख लीजिए आपके सारे बेस्ट एजुकेटर यहां पर भी आपको मिलेंगे। ये 12 तारीख यानी कि स्टार्ट होने ही वाला है कल से, ठीक है। अरमान बैच NEET 2023 के लिए भी बैच आ चुका है, ट्वेल्थ यानी कि कल से स्टार्ट होने जा रहा है। Lakshya बैच 2021 के लिए ऑलरेडी रनिंग है, तो जुड़ जाइए इस बैच के साथ। Step up crash course batch course जो है 2022 का है, ये इंग्लिश बैच है, इंग्लिश मीडियम बैच है, क्रैश कोर्स नहीं है, इसके साथ भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के लिए करना क्या है भाई, टेलीग्राम ऐप देखो कुछ ऐसा दिखता है, इसको सबसे पहले इंस्टॉल कर लीजिए, then go to the Telegram app और Unlock NEET चैनल टाइप करें, आ जाएगा। या आप ब्राउजर में भी पूरा डाल सकते हैं ये यूआरएल। एंड इस चैनल के साथ जुड़ना भी बहुत जरूरी, क्योंकि यहां पर आपको नोट्स मिल जाते हैं सेशन के बाद पीडीएफ फॉर्मेट में। Now you can learn at the comfort of your home through Unacademy learning app. Unlimited access to courses, practice test, batch courses, mentorship guidance, study material, live test series, regular doubt clearing session, exhaustive syllabus coverage देखने को मिलता है। NEET यूजी सब्सक्रिप्शन पर प्लस और आइकॉनिक दो तरह के सब्सक्रिप्शन कोई भी ले सकते हैं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, प्ले स्टोर पर जाकर के प्लस सिलेक्ट करिए, NEET यूजी क्लिक कर दीजिए और फिर गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करिए। इसके बाद ये विंडो, यहां से अपनी जरूरत का सब्सक्रिप्शन कर लीजिए सिलेक्ट और यूज करिए कोड प्रदीप लाइव। मेरी गाइडेंस में रहेंगे। मिशन 2030 को अकम्प्लिश करने का मौका तो आपके पास वैसे भी है, तो बहुत जरूरी है आप यूज करें कोड प्रदीप लाइव, मेरी बढ़ाएं सोशल करेंसी, क्योंकि आपके साथ मिलना है 2030 में, ठीक है ना। एक चीज बच्चे ध्यान देना यहां पर, जो जितने ज्यादा ड्यूरेशन का है उतना अधिक कॉस्ट इफेक्टिव होता है, बाकी कोर्स आप कोई भी ले सकते हैं। ये देख लीजिए दोनों के बीच में कंपैरिजन, ठीक है ना, दिस इज द कंपैरिजन. देखो बच्चे, प्लस जो हमारा रेगुलर सब्सक्रिप्शन है और जो आइकॉनिक है, आइकॉनिक में सिक्स मंथ से नीचे नहीं है। उसका रीजन है कि आपको अगर कोई मेंटोर असाइन होता है तो छह महीने से कम में मेंटोर आपको क्या गाइड करेगा, आप बताइए। तो इस ये रीजन है कि आइकॉनिक सिक्स मंथ से मिनिमम में नहीं है। यूज करना code Pradeep live, P R A D E E P, L I V E, Pradeep live code के साथ जुड़ जाइए और यूज करना है कोड प्रदीप लाइव, 10% का डिस्काउंट। ये डिस्काउंट बच्चे फर्स्ट ऑफ मार्च से 5% हो जाएगा। और ये वाला होमवर्क करके आना है सारे के सारे बच्चों को आज के आज। Unlock NEET चैनल को सब्सक्राइब खुद भी करना है और करवाना है। That's all for now. See you all again at 8 PM sharp in.